यशायाह अध्याय ते रह यशायाह भविशवक्ता की पुष्टक अध्याय ते रह बाबूल की विश्य की भारी भविश्यवानी जिसको आमुस के पुत्र यशायाह ने दर्शन में पाया तुम मुंडे पहार पर एक जंडा खड़ा करो, हाद से सैन करो और उनको उचे स्वर से फकारो कि वे सरदारों के फाटकों में प्रवेश करे मैंने आप अपने पवित्र किये होऊं को आज्या दी है मैंने अपने क्रोध की कारण अपने वीरों को जो मेरे प्रताप के कारण प्रसन्न है बुलाया है पहाडों पर एक पड़ी भीड का सा कुला हल हो रहा है मालों एक पड़ी फोच की हल चल है राज राजिक ही इकटी की हुई जातिया हल चल मचा रही है सेनाओं का यहोआ युद्धे के लिए अपनी सेना इकटी कर रहा है वे दूर देश से तो क्या आकाश की छोर से आये है हाँ, यहोवा अपने कुरोथ के हतियारों समेच सारे देश को नाश करने के लिए आया है हाई हाई करो, क्योंकि यहोवा का दिन समीप है वह सरोशक्तिमान की ओर से मानोर सत्यनाश करने के लिए आता है इस कारण सब के हाथ ढिले पड़ेंगे और हर एक मनुष का रधाय दहल जाएगा और वे घबरा जाएगे उनको पीडा और शोक होगा उनको जच्चा किसी पीडाय उठेंगी वे चकित होकर एक दुसरे को ताकेंगे उनके मुह जाला मैं होंगे देखो यहवा का वह दिन रोश और क्रोध और निर्दयता के साथ आता है कि वह पृत्वी को उजार डाले और पापियों को उसमें से नाश करे और आकाश के तारागन और बड़े-बड़े नक्षत्र न चमकेंगे और सुर्य उदै होते होते छिप जाएगा और चंद्रमा अ उनकी बुराय के कारण और दुष्टों को उनके अधर्म का दंड दूँगा और अभिमानियों के अभिमान को नाश करूँगा और उपद्रव करने वालों के घमंड को तोड़ूगा मैं मनश को कुंदन से और आदमी को उपिर के सोने से भी अधिक महंगा करूँगा इसलिए मैं आकाश को कपाऊँगा और पुत्वी अपने स्थान से टल जाएगी यह सेनाओं के इहवा के रोश के कारण और उसके भढ़के हुए कुरोध के दिन होगा और वे खदेडे हुए हरीन वा बिन चरवाहे की भेडों की नाई अपने अपने लोगों की ओर फिरेंगे और अपने अपने देश को भाग जाएगे जो कोई मिले सो बेधा जाएगा और जो कोई पकड़ा जाए वह तलवार से मार डाला जाएगा और उनके बालवच्चे उनके सामने पटक दी जाएगे और उनके घर लूट जाएगे और उनकी स्त्रिया भष्ट की जाएगे देखो, मैं उनके विरुद्ध मादी लोगों को उभारूंगा, जो न तो चांदी या कुछ विचार करेगे, और न सोने का लालच करेगे, और वे तीरों से जवानों को मारेंगे, और न बच्चों पर कुछ दया करेंगे, न लड़कों पर कुछ तरस खाएगे, और बाबूल जो सब राज्यों का शिरोमनी है, और उसकी शोभा पर कस्ती लोग फूलते हैं, वह ऐसा हो जाएगा, जैसे सदोम और अमोरा परमश्वर ने उलड़ दिया था, वह फिर कभी न बसेगा, और उसमें यूग यूग कोई वास न करेगा, और अर्भी लोग भी उस में अपने पश्यू बैठाएंगे, वहां जंगली जन्तू बैठेंगे, और उल्लू उनके घरों में भरे रहेंगे, और शुतुर्मुग वहां बसेंगे, और छगल मानस वहां नाचेंगे, और उस नगर के राजभनों में हुंडार और उसके सुटविलास के मंदिरों में गिदर बुला करेंगे उसके नाश होने का समय निकटा गया है और उसके दिन अब बहुत नहीं रहे